मिर्जा गालिब मिर्जा गालिब का जन आगरा में 27 दिसंबर साल 1797 को हुआ था एक सैनिक प्रिश्ट भूमी वाले तुर्की परिवार से तालुक रखने वाले मिर्जा गालिब का पूरा नाम मिर्जा असद उल्लाह बेग खान उर्फ गालिब था गालिब के बच्पन में ही उनकी चाचा और पिता का देहान दो गया था बच्पन से ही उन्हें कविताएं और शायरी का शौक था सिर्फ ग्यारा साल की उम्र से ही उन्होंने शायरी लिखनी शुरू कर दी थी उनके मशूर शेर कुछ इस तरह से हैं हजार उख्वाहिश ए ऐसी कि हर ख्वाहिश पिद्दम निकले बहुत निकले मेरे अर्मान लेकिन फिर भी कम निकले उनके देखे से जो आ जाती है मुँपर रौनक उनके देखे से जो आ जाती है मुँपर रौनक वो समझते हैं कि बिमार का हाल अच्छा है वो समझते हैं कि बिमार का हाल अच्छा है ये ना थी हमारे किसमत कि विसाल यार होता अगर और जीते रहते यही इंतजार होता अगर और जीते रहते यही इंतिजार होता रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं काईल जब आँख ही से ना टपका तो फिर लहू क्या है इश्क उपर जोर नहीं ये वो आतिश गालिब कि लगाए ना लगे और बुझाए ना बने कि लगाए ना लगे और बुझाए ना बने वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है वो आए घर में हमारे खुदा की कुद्रत है कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं मेरे जेब में जरा सा छेद क्या हुआ सिक्के से जादा तो मेरे रिष्टे गिर गए महबत में नहीं है फर्क जीने और मरने का महबत में नहीं है फर्क जीने और मरने का उसी को देख कर जीते हैं जिस काफिर पे दम निकले उसी को देख कर जीते हैं जिस काफिर पे दम निकले कितना खौफ होता है शाम के अंधेरों में कितना खौफ होता है शाम के अंधेरों में पूछ उन परिंदों से जिनके घर नहीं होते हाथों की लकीरों पे मज जाए गालिब नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते चिपक रहा है बदन पर लहू से पैराहन हमारी जेब को अब हजात रफू क्या है हुई मुद्द की गालिब मर गया पर याद आता है हुई मुद्द की गालिब मर गया पर याद आता है वो हर एक बात पर कहना की यू होता तो क्या होता वो हर एक बात पर कहना की यू होता तो क्या होता